हेलो फ्रेंड्स आज ये आपड़े PC नू फोर्थ चेप्टर चेप्टर सर्विस लाइन अन्य डिस्ट्रिबिशन और फिलिदिंग और कॉंप्लेक्स जे आपड़ा सुथी पहला जे पंड सर्विस लाइन होई छे सर्विस लाइन कौने के बाए तम्हें तमारी घर नी बार जोता आसो जैना पर वाइर्स जोता आसे चार पांच आ जे वाइर्स चे त्यां थी लईने आपड़ा एनरजी मीटर सुथी आपड़ी घरे जे एलेक्ट्रिसिटी नो मीटर लागियू छे त्यां सुथी जी वाइर आवे छे एने सर्विस लाइन के वाँमा आवे छे जे पन पोल उपर तमें जे चार के पांच वाइर जुओ छो जनरली ये सौथी उपर अर्थ वाइर होई छे सौथी नीचे नीचे न्यूट्रल वाइर अने वच्चे आपड़ी त्रण लाइन आर भाई अने बी आपने ख्यालत छे के जे लाइन टू लाइन वोल्टेज होई ये 415 वोल्ट होई छे कारण के पोल मांटे ट्रांस्वोमर जे चे ए 11 के भी भाई 415 वोल्ट होई चे एनी अंदर थी आपड़े जी यूज करिये चे फेस वोल्टेज कारण के जे आपड़ दरेक इलेट्रिकल एक्विपमेंट छे 230 वोल्ट उपर रेटेड होई चे एटल ये ऐपड़े गेर पर स्धस्वीं इन मा अइटै कैए नरजी मीटर नी अंदर आवे चांश कारता प Jord Alpi आबेऊ छे हम्मेशा प्रोटेक्शन मा टे फीूस जिये होई छे एंमेशा फेज मां प्रोड़ करूइड वाम महा हे छेँ नीट्रल मा नहीं करंट के जेपन्ट करंट वदरणो फ्लो थावा नौच ए दो फेज मां थी थाईने दवानों चे तो सर्केट ना प्रोटेक्शन मां टे आपड़े हम्मेशा फ्यूस चे ए फेज मां लगा डिये चे तो एनरजी मीटर ना कनेक्शन तमने ख्यालावे आसे के फेज नूट्रल नूट्रल अने फेज पुल उपर जी पांच वायर तमने दिखाई चे उपर नो अर्थ पची आर वाई बी अने नूट्रल लाइन टू लाइन वोल्टेज 415 वोल्ट लाइन टू नूट्रल वोल्टेज जे चे ए 230 वोल्ट अर्थ नो पोटानो पोटेंशेल 0 वोल्ट चे अने नूट्रल नो पोटानो पोटेंशेल पड़ 0 आपना मेन स्वीच मा आने मेन स्वीच मा थी आपनी घर मा अथवा बिल्डिंग जे होई जे एनी अंदर जाए जे दर एक कनेक्शन पैरलल मा होई जे कारण के अपने 230 वोल्ट जोता होई जे पंता मारी ट्रांस्मीशन लाइन्स चे एना कंडक्टर छे एल्यूमिनियम ना ब तो आपना कंडक्टर छे जनरली आ अखा डायेग्राम नी बात करिये तो आनी अंदर थी बे वस्तु खुबज काम नी चे पहलू डेफिनेशन के सर्वीस लाइन को ने कहवा मा आवे चे तो सर्वीस लाइन एटले के तमारी डिस्रिबिशन लाइन थी तमारा एनरजी मीट गया डेटर सुधी जे वायर आवे चे एनने सर्वीस लाइन के वामा आवे चे वीजे वस्तु आ आप ना क्डूक्टर छे एना फूलफ़ॉम अल्युमिन्युम अल्युमिन्युम कंडूक्टर स्टिल रैंफुर्स्ट डिस्रिबिशन लाइन थी लेने एने अंडर्जी को यईन्सिलिटर यूस थाई जर्डरली एक शेकल टाइप इन्सिलिटर चाहिं जर्ड़ नंनी अग्या aspire फईर चीनिनेटरक इन्सिलिटर Neben पने अंते शेकल ेजरे ये लिउस थाई जाई चे, ओवर्लोड ने कारण से, एकला माळी एनो सिंबॉल आओ राखह لمावारे जाई जा रे आ जे न्यूट्रल नी लिंक छे एनो यूज खाली ने खाली मैंटीनेरस ना काम मा सरकिटाइसोलेट away मांटे यूस थाई चे इटला मांटे एनो सिंबॉल आटाइबनों चे आएनो एक पिक्चर लीधू छे आपनो डायग्राम चे ने एक्चुल व्यू साथ है आपड़े जो कंपेर करिये तो यहां तमने चे देखाई छे शेकल टैपना इंसिलेटर्स चे अने पोल मांटे ट्र का ओवरेट कंड़क्टर नी अंदर वायर्स खुलना चे तो यहनी अंदर थी थेफ थावानी पॉसिबिलीटी बहुँ इजी ली रहे चे तो यह लोगा एरियल बंच कंड़क्टर हावे बधी जिग्या है नवी नवी जिग्या है जया पन सर्विस मढ़े चे त्यां एरिय बंच कंड़क्टर नाखे जे अईरियल बंच कंड़क्टर मां कंड़क्टर उपर इंसुलेटर हुआ थी और डाइरेक्ट थेफ जे थाती होई चे एक रवी पॉसिबल नथी होँआ वाद करिए कि भी आपने घरे सप्लाई का इरते मढ़े चे तो जो तमारों लोड च्छ 5V पर मढ़े जे अने जो कुए पन बिल्डिंग नो लोड 100 kVA करता वधारे होई तो यहने पोल मांटेड ट्रांसो मार आप्पा मा आवे चे बिल्डिंग नी नाचे औने त्यांती पछी डिस्ट्रिबीशन बिल्डिंग नी अंदर करवा मा आवे चे तो यहां त्राणे त जो distribution line नी वाद करिये तो एनी इंदर 5 वायर होई चे earth, r, y, b अने neutral, earth नूँ पुदानू potential 0, neutral नूँ पुदानू potential 0, r, y अने b त्राने त्रान, जो 0 नी respect मां measure करिये तो 230 वोल्ट चे अने जो between the phase measure करिये एटले के r अने y, y अने b तो 440 वोल्ट चे service line ना बेटाइप पड़े चे overhead conductor अने underground conductor, जो तमें pole उपर थी direct connection meter नी अन्दर आपो चो, तो एने केवाई चे overhead conductor, अने जो तमें एने underground, एटले के pole उपर थी ground उपर लई जाओ, जमीन मां आने त्या थी meter नी अन्दर लई जाओ चो, तो एने केवाई चे अन्दर लाउन service line बीजुकोण एक बे मकना question माटे distribution line point of view सारो information चे लेटा चे, कि जहरे load तमारो 1 kWh करता ओच हो है, जनरली जे पंड नवा घर बने चे, त्यारे ने जे connection आपामा आवे चे, 0.5 kWh उपर आपामा आवतु होई चे, त्यारे हम्मेशा जे conductor यूस थाई चे 10SWG, इटले के standard wire gauge, तमें wiring माँ पड़ अल्डेडी भणे हासो, अथा तमने ख्याल हसे कि जे पड़ wire चे, ए SWG पर थी ओड़क फ़र मा आवे चे, किटला gauge नो wire चे, एवीज रिते जो load 2.5 kWh करता ओधा रहे होई, तो 8 SWG नो wire यूस करओ माँ आवे चे, आन्ने load 12 kWh करता ओधा रहे होई, तो जे copper conductor आपड़े यूस करिये चे, छा SWG नो चे, अहीं आज आपड़े copper conductor नी बाद करी रहा चे, ए वाइलिंग माँ आटे नी बाद करी रहा चे, distribution line मां आने transmission line मां, aluminum ना conductor यूस थाई, SWG नी बाद निकडिक छे, तो आपड़े जोई लिए कि standard wire gauge अथो, कोई पण wire नो gauge कईड़े मेजर करवा मां आवे चे, ए मेजर करवा मां आटे आपड़े, आ जे instrument तमने यह दिखाई चे, PPT मा, एने SWG के वाई चे, standard wire gauge, उपर धी वायर नाख़ा मां आवे चे, gauge मां, अन एना पच्छी नीक ये sizes है, एनी अंदर ए खाचा नी अंदर wire एंटर नहीं थे शकतो है, तो आपने तियां सुधी try करया कर सो, जियां सुधी ए wire next खाचा नी अंदर एंटर नहीं थे शकतो है, तो यह उपर अल्लेडी येना gauge लखे ला चे, वंथी start करी, अने 36 सुधी आ न परदा हसो के one number नो wire जे चे, वन SWG नो wire कहिए, तो यह नी size सुधी बदा रहे हसे, अने 36 gauge नी size चे, सुधी पतलाओं पतलो अथा ना नो wire हसे, standard wire gauge नी बीजी बाजू, आवी रिते आंकडा लखेला होई चे, आज ये आंकडा लखेला चे, ए जे पण wire तमें मेजर करो चो, ए wire नो diameter तमने आपे चे, अहीं ये पणा numbers लखेला चे, ए तमने wire नो diameter आपे चे, mm नी अंदर, एक वकत तमने wire नो diameter mm में मड़ी जाए, तो तमें एनो area, pi r square नी मदद थी find करी शको चे, जेमके आपड़े कहिए चे कि 1 square mm नो wire चे, एसा 1.5 square mm नो wire चे, distribution में आपड़े यू अने तमने अहीं चे मड़े चे, आ number चे लखेला चे, ये diameter चे, तो diameter उपड़ी पन तमें एनो area find करी शको चे, wire नो केटला चे